नमस्कार मित्रों, मैं स्मिता मिश्रा आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल एक कदम सबके साथ में, जहाँ पे मैं आपको NET JRF with assistant professor और पीएचडी एंट्रेंस की प्रिपरेशन कराती हूँ। साथ ही आपके जो भी हिंदी साहित्य से रिलेटेड एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, सभी के लिए मैं क्लासेस लाती रहती हूँ। तो फ्रेंड, अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यों कर लीजिएगा? क्योंकि मैं यहाँ पे आपको स्टडी से रिलेटेड वीडियोस देती हूँ, जिनसे आपको बहुत ही हेल्प मिल सकती है आपके एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने में। ओके, और साथ ही मैं बता दूँ कि हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है, जहाँ पे आपको लगभग चार बुक, चार या पांच बुक फ्री में मिल जाएंगी, ई बुक, जिनका पीडीएफ मैंने शेयर किया है अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे एक तो पहली बुक हमारी होगी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की, दूसरी बुक हमारी है ग्रामर की, हिंदी ग्रामर की, और तीसरी बुक है जिसमें थ्योरी भी आपको मिलेगी और क्वेश्चंस भी मिलेंगे, ठीक है। और चौथी एक और भी बुक है जिसमें टीजीटी पीजीटी सभी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, जो है घटना चक्र। तो इन सभी ई बुक की पीडीएफ मैंने अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप में शेयर की है। बाकी मेरे जो सेल्फ स्टडी के नोट्स हैं वो भी मैं वहाँ पे शेयर करती रहती हूँ। तो अब तक आपने नहीं ज्वाइन किया है तो कर लीजिएगा। ओके, बिल्कुल फ्री है, कोई भी फीस नहीं है। अगर आप फीस पे नहीं कर सकते हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है, आप अपना सेलेक्टेड पढ़ सकते हैं और वहाँ पे डिस्कशन भी कर सकते हैं। बहुत सारे फ्रेंड हमारे जुड़ चुके हैं, तो आप उनसे अगर आपका कोई डाउट है तो वहाँ पे आप शेयर कर सकते हैं, अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बिल्कुल तुरंत ही आपका जो है डाउट क्लियर किया जाएगा। ओके, ये तो हो गया फ्री का। दूसरा हमारा व्हाट्सएप पेड ग्रुप चल रहा है, जिसमें आपको सिलेक्टेड चीज़ें दी जाएंगी। नेट जेआरएफ का जो आपका सिलेबस है ए टू जेड मीन्स ए एक यूनिट से दस यूनिट जो हमारी हैं उन सभी का मटेरियल आपको नोट्स में मिलेगा, वन लाइनर क्वेश्चंस में मिलेगा और इकतीस प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। कितने में मिलेंगे? मात्र एक हज़ार पचास रुपये जो है उसकी फ़ीस है। ओके, यहाँ पे फ़ीस भी मैं बता देती हूँ, एक हज़ार पचास रुपये फ़ीस है उस सारे मटेरियल की। और ये फ़ीस कब तक के लिए है? जब तक आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हो जाता तब तक आपको मटेरियल मिलता रहेगा वहाँ पे। ओके, और सिलेक्टेड चीज़ें मिलती रहेंगी। आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जितने भी पॉइंट होंगे, जो भी आपके यूनिट लगी हुई हैं, जो भी विधाएँ लगी हुई हैं, वो सभी वहाँ पे ग्रुप में शेयर कर की जाती हैं। ओके, बहुत सारे लोग जुड़े हैं, अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। इतनी कम फीस में आपको इतना सेलेक्टेड और इतने अच्छे फैक्ट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। अगर आप जुड़ेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, ज़्यादा कहने की बात नहीं है, मैं ना ही मैं कहती हूँ, जो लोग जुड़े हुए हैं उन्हें मालूम ही है। ओके, मेरी मैं कितना भी कम शेयर करूँ तब भी आपका जो है एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। ओके, अगर आप मेहनत करते हैं, क्योंकि पहले तो आपको खुद पे ट्रस्ट करना होगा। ओके, तो चलते हैं, अब हम स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। तो आज की क्लास में क्या है ये मैं आपको बता दूं।
आज की क्लास में जो है डॉक्टर नगेंद्र का इतिहास मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना तो डॉक्टर नगेंद्र का इतिहास से आदिकाल जो है कंप्लीट हो चुका है। मैंने आप लोगों से बोला था कि मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दूँगी, लेकिन मुझे समय नहीं मिल पाया तो मैं नहीं बना पाई। लेकिन लेकिन उससे पहले मैं आपको उससे वेस्ट देना चाहूँगी वन लाइनर क्वेश्चंस में। वन लाइनर क्वेश्चंस करा दूँगी, उसके बाद में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊँगी तो आपके भी ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर होगा और आपके क्वेश्चन भी और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, ओके, और आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड, अगर आपको हमारी मेहनत, हमारा प्रयास पसंद आ रहा है तो एक लाइक ज़रूर बनता है, एक शेयर भी बनता है, तो ज़रूर कर दीजिएगा, ये मेरे मोटिवेशन के लिए हो जाएगा, ओके। तो चलते हैं, स्टार्ट करेंगे। और नंबर, व्हाट्सएप नंबर और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, ओके। दोनों चीज़ें व्हाट्सएप पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, अगर आप व्हाट्सएप पेड ग्रुप में ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ओके। और आपको नंबर जो है कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक भी कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ओके। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, ओके। और कमेंट ज़रूर करिएगा, बताइएगा कैसे लगा आपको आज का क्लास, ओके। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, उत्तर अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? तो उत्तर अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी के प्राचीन कवि और उनकी कविताएं नाम से लेख किसने लिखा है? तो राहुल सांकृत्यायन जो है, इन्होंने हिंदी के प्राचीन कवि और उनकी कविताएं नाम से लेख लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी मुक्तक काव्य सबसे प्रिय छंद रहा है? तो हिंदी मुक्तक काव्य में सबसे प्रिय छंद रहा है दोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जा सकता है तो कब से माना जा सकता है? प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से, ओके। इस काल की जो साहित्यिक सामग्री प्राप्त है उसमें कुछ तो असंदिग्ध है और कुछ संदिग्ध। ये आदिकाल के लिए यह कथन किसने दिया है? तो ये रामचंद्र शुक्ल जी ने दिया है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्ला जी के मत का समर्थन किसने किया है? तो रामचंद्र शुक्ल जी के जो का जो मत है उसका समर्थन डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह से बुला बुलाकर अनेक ब्राह्मण वंशों को विदेश से, यहाँ पे विदेश से है, विदेश से बुला बुलाकर, यहाँ पे विदेश लिखा हुआ है, आप जो है इसको टाइप कर लीजिएगा, प्रिंट हो गया है। विदेश से बुला बुलाकर अनेक ब्राह्मण वंशों को दान देकर काशी में बसा रहे थे। संस्कृत को उन्होंने बहुत प्रोत्साहन दिया। ये जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी का यह कथन किसके लिए है? तो ये जो है सिद्धों के लिए है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, हिमालय के पाददेश में प्रचलित नाथ पूजा बौद्ध धर्म को प्रभावित करके वज्रयान शाखा के नाम से प्रभावित हो चुकी थी, कथन किसका है? तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। पुष्पदंत किस सदी के रचनाकार हैं? तो पुष्पदंत जो हैं दसवीं सदी के रचनाकार हैं। कौन रचनाकार पहले शैव थे बाद में जैन हो गए? तो पुष्पदंत जो थे पहले शैव थे बाद में जैन हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भविष्यत कहा के रचनाकार कौन हैं? तो वह हैं धनपाल।
संदेश रासक के रचयिता कौन है? तो अब्दुल रहमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिनदत्त सूरी का समय क्या है? तो बारहवीं सदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाहुड़ दोहा के रचनाकार कौन है? तो राम सिंह है। पाहुड़ दोहा का समय क्या है? तो ग्यारहवीं सदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरहपा को और किन नामों से जाना जाता है? तो सरहपाद, सरोजभद्र और राहुल भद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोहा कोश के रचनाकार कौन है? तो सरहपा जो है दोहा कोश के रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोहा कोश, देखिए यहाँ पे सात सलजम वाला है और यहाँ पे सात जो षटकोण वाला है, तो इनको आपको याद रखना है। दोहा कोश के रचनाकार जो है कंडपा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, का तरुवर पंचविडाल पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो लुईपा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा जमुना माझेरे पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो डोम्बिपा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगम बे पुराने पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो कंडपा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन साहित्य से संबंधित शैलियाँ हैं, तो रास, फाग, चरित जो है जैन साहित्य से संबंधित शैलियाँ हैं। भारतेश्वर बाहुबली रास एक खंड काव्य है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदन वाला रास के रचनाकार कौन है? तो आसव कवि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थूल भद्र रास के रचनाकार कौन है? तो जिन धर्म सूरी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मम्मट के किस ग्रंथ में भित्ति चित्र की चर्चा की गई है? तो भित्ति चित्र की चर्चा की गई है काव्य प्रकाश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढोला मारूरा दुहा का समय क्या है? तो ग्यारहवीं शताब्दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढोला मारूरा दुहा का मूल रूप किस छंद में मिलता है? तो दोहा छंद में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो किस शैली में लिखा गया है? तो डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार यह पिंगल शैली में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनहु कला शशिभान कला सोलह सौ बन्नी पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो यह चंद्रवरदाई जी ने लिखा है, पृथ्वीराज रासो से ये पंक्ति ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौकिक साहित्य की रचनाएं हैं ढोला मारूरा दुहा, जय चंद्र प्रकाश और जय मयंक जसचंद्रिका और बसंत विलास, ये लौकिक साहित्य की रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिकाल में जनता के मनोरंजन के लिए रचनाएं करने वाले रचनाकार कौन हैं? तो अमीर खुसरो हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का जन्म समय है 1255 से 1324 डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? तो एटा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम शिलांकित रचना है तो राउल वेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राउल वेल का समय क्या है? तो दसवीं सदी है। प्रथम चंपू काव्य है तो राउल वेल है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम नक्सिक काव्य है तो राउल वेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण रत्नाकर के रचनाकार कौन है? तो मैथिली रचनाकार ज्योतिरीश्वर ठाकुर जो है वर्ण रत्नाकर के रचनाकार हैं, जो मैथिली भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण रत्नाकर का समय क्या है? तो चौदहवीं सदी है डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार वर्ण रत्नाकर है एक शब्दकोश। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिकाल के प्रसिद्ध छंद हैं, तो आदिकाल के प्रसिद्ध प्रसिद्ध छंद हैं छप्पय, तोटक, तोमर, पद्धरी, नाराज। ओके, ये सभी आपको क्या करना है, नोट कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिंगल शैली का अर्थ क्या है? तो पिंगल शैली जो है अपभ्रंश और ब्रज है। नेक्स्ट है, डिंगल शैली का अर्थ क्या है? तो अपभ्रंश और राजस्थानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपभ्रंश के बहुप्रचलित छंद हैं, तो अरिल, पंजटिका और कड़बक है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोहा छंद से ही तुक की प्रवृत्ति आरंभ हुई है, ऐसा किसने माना है? तो दोहा छंद से ही तुक की प्रवृत्ति आरंभ हुई है, ऐसा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने माना है। ओके फ्रेंड, तो आप लोग बताइएगा आपको ये क्लास कैसी लगी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप जो है फ्री टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और हम आपके लिए इसी टाइप की क्लासेस लाते रहेंगे। और आप अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे हमारी आने वाली क्लासेस आपको सबसे पहले मिले। ओके फ्रेंड, तो एंड करेंगे यहीं पे इस क्लास को, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। ये हमने 50 क्वेश्चन वन लाइनर देखे हैं, 50 क्वेश्चन आपको और भी मिलेंगे। और जब तक हम आदिकाल को बिल्कुल कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक जो है हम नेक्स्ट क्लास नहीं लाएंगे। ठीक है, जब तक हमको ये बिल्कुल क्लियर नहीं हो जाता, एक एक फैक्ट जो है आदिकाल का हम कंप्लीट कर लेंगे तब हम आगे बढ़ेंगे। ओके फ्रेंड, तो क्लास पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर बनता है और अपने दोस्तों को भी ये क्लास शेयर कर दीजिए, जिससे वह लोग भी हमारे साथ जुड़कर अपने प्रिपरेशन कर सकें, भले ही वो पीजीटी, टीजीटी, केवीएस, एनवीएस किसी भी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हों। ओके फ्रेंड, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।